नमस्कार दोस्तों मैं हूँ ब्रजेश सिंग और आप देख रहे हैं लाइव उत्तर प्रदीश टीम इंडिया के अनुभवी विकर कीपर बल्लेबाज महेंज जिंग धोनी संभवता अपने केरियर की आखी विश्व कप पारी खेल रहे हैं अब तक विकर के पीछे और बल्ले सुन का प्रदर्शन शांदार रहा है लेकिन धोनी को मौझूदा विश्व कप में धीमी बल्लेबाजी के लिए काफी आलोचनाओं का सामना करना पड़ रहा है ऐसे मैं कयास लगाए जा रहे हैं कि विश्व कप के बाद धोनी सन्यास ले करेंगे लेकिन खुद माही ने अपने सन्यासी खबरों पर बड़ा वियान दिया है देखिए हमारी खाज सिपोर्ट भारत के दिगच खिलाडी महिन सिंग धोनी के वर्ल कप के बाद सन्यास को लेकर अटकलें लगाता जारी हैं किसी का कहना है कि वो वर्ल कप 2019 में टीम इंडिया के आकरी मैच के बाद सन्यास का एलान कर देंगे तो कुछ लोगों का मानना है कि माही भारत आकर चुपचाप खेल को अलविदा कह देंगे इन अटकलों के बीच महिन सिंग धोनी ने खुद ही इस सवाल का जवाब दे दिया है मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक धोनी ने श्रिलंका के खिलाफ मैच से पहले सवाल पर अपनी प्रतिक्रिया दी है धोनी ने कहा है कि उन्हें खुद नहीं पता कि वो सन्यास कब लेंगे उन्हेंने आगे कहा कि मुझे नहीं पता कि मैं कब सन्यास लूँगा लेकिन कुछ लोग मुझे शुलंका के खिलाफ मैच से पहले ही रिटायर करना चाहते हैं ऐसी खबरों के लिए बने रही है हमारे साथ लाइव उत्तरप्रदेश लकनव